Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel J R tutorials में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हो दोस्तों कि हमने आपके लिए लॉन्च किया है एंड गेम सीरीज, और उसी एंड गेम सीरीज में एक और बहुत ही बेहतरीन सीरीज की हमने शुरुआत की है, जो कि है दोस्तों हमारा English Grammar का रिवीजन सीरीज। तो ये जो English Grammar का रिवीजन सीरीज है ये आप लोग का एक एंड गेम का पार्ट है, एंड गेम सीरीज का पार्ट है, और इसमें आपके लिए हम हर दिन हर रात को आठ से नौ बजे के आसपास हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आते हैं, जिसमें आपको इंग्लिश सब्जेक्ट के जितने भी स्टैंडर्ड के आप लोग स्टूडेंट हो, चाहे कोई भी स्टैंडर्ड हो, सातवीं आठवीं नौवीं दसवीं, हर एक के लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के लिए भी इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, लेकिन हमारा जो मेन फोकस है अभी फिलहाल में दसवीं एंड बारहवीं के जो बोर्ड के स्टूडेंट्स हैं जो अभी इंग्लिश का पेपर लिखने वाले हैं, तो उनके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है and that's why we are making this video. तो आज जो हम लोग टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो अगर आप देखोगे यहाँ पे जो टॉपिक है हमारा, उसका नाम है दोस्तों homographs एंड होमोग्राम्स। तो ये homographs क्या होता है, ठीक है, homophones क्या होता है या फिर rhyming schemes क्या होता है, ये हम लोग आज बहुत ही अच्छी तरीके से डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे मैं बता दूं कि एंड गेम सीरीज का ये हिस्सा है और ये हम लेकर आ गए हैं लगातार तीसरा लेक्चर हमारे English Grammar के लिए। तो क्या आप लोग तैयार हो दोस्तों homographs पढ़ने के लिए? क्योंकि आप में से मेरे को लगता है कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको पता भी नहीं होगा कि ये जो homographs है या फिर होमोग्राम्स है या फिर ये राइमिंग स्कीम, जो कि हमेशा पोएम वाला जो पैसेज होता है ना, उसमें तो हमेशा राइमिंग स्कीम पूछता है। एक या दो मार्क्स आप यहाँ से इजीली स्कोर करके दिखा सकते हो। तो आज आपको मैं पूरा क्लियर करने वाला हूं, तो फटाफट से तैयार हो जाइए। तो एंड गेम सीरीज में आपको पता है, इसके अलावा हम प्रॉपर तरीके से वन शॉट वीडियो आपके लिए रिवाइज करवा रहे हैं टेंथ स्टैंडर्ड के लिए, ठीक है। आप लोग के लिए पीडीएफ्स आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के वीडियोस आ रहे हैं और कई सारे ऐसी चीजें आ रही है जो आपको इस सीरीज में मिल रहा होगा। तो प्लीज हमारे चैनल पे विजिट कीजिए और बहुत सारी चीजों का फायदा उठाइए, ठीक है। अब एक और चीज मैं बता दूं कि दोस्तों हमारा एक इंस्टाग्राम अकाउंट है जिसका नाम है राहुल जे ट्वेंटी थ्री, यहाँ पे मुझे फॉलो जरूर से आप कर सकते हो। You can follow me here and मुझसे सोशल मीडिया पे कनेक्ट हो जाओ और आप जो भी मुझसे बातें करना चाहते हो, पूछना चाहते हो, आप यहाँ से मुझसे कर सकते हो, बहुत ही अच्छा आपको लगेगा, ठीक है। अब एक और चीज जो कि है दोस्तों हमारा टेलीग्राम ग्रुप, यहाँ पे आपको अगर आपको पीडीएफ चाहिए, फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स चाहिए या फिर कुछ भी इंपॉर्टेंट टास्क चाहिए, तो आप हमारा ये जो टेलीग्राम ग्रुप है jrtutorials नाम का, उसको ज्वाइन कर सकते हो। Link is given in the description box of both Instagram and Telegram, तो वहां से मुझे जरूर से फॉलो कर लेना। अब आप एक चीज समझते हो कि हम English Grammar का करा रहे हैं, तो टोटल इंग्लिश जो सब्जेक्ट है वो कुल मिला के कितने मार्क्स का आता है, अस्सी मार्क्स का आता है। और आपको अगर कोई भी चीज चाहिए तो आप अच्छी तरीके से प्लेलिस्ट हमारा चेक कर सकते हो और अच्छे से पढ़ाई कर सकते हो। तो कीप स्टडिंग, आपको हर एक चीज मिल जाएगा। तो चलिए आज आते हैं टॉपिक पे वन बाय वन। तो सबसे पहले आज जो हमें पढ़ने पढ़ना है दोस्तों वो है हमारा homographs. तो क्या होता है homographs, यहाँ पे बात करेंगे। तो homographs का डेफिनेशन ये करता है, homographs are the words that have the same spelling, ठीक है। होमोग्राफ जो है इसका मतलब ये होता है कि कुछ वर्ड्स के जो स्पेलिंग होते हैं वो सेम होते हैं बट डिफरेंट मीनिंग होता है, ठीक है। ऐसे क्या होते हैं मैं आपको एग्जांपल से बताऊंगा तो आपके बहुत अच्छी तरीके से आपको समझेगा, लेकिन पहले इसको बारीकी से समझो। होमोग्राफ का एक्चुअल मतलब क्या होता है, देखो कुछ वर्ड के जो स्पेलिंग होते हैं वो सेम होते हैं, लेकिन उनका जो मीनिंग होता है वो काफी अलग अलग होता है, और इनका जो प्रोनाउंसिएशन होता है ना वो कभी कभी सेम भी होता है या फिर अलग भी हो सकता है। तो ऐसे कौन से एग्जाम्पल्स है ये आप लोगों को भी जानना होगा, क्योंकि एग्जाम में पूछता है फाइंड आउट the homographs, तो आपको पहचानना होता है। तो let's suppose I am taking one example here. तो सबसे पहले एग्जाम्पल आप देखोगे टीयर। ये जो वर्ड टीयर है, तो टीयर क्या है, ये एक होमोग्राफ वर्ड है। ये टीयर क्या है, एक होमोग्राफ वर्ड है, जिसमें आप बोलोगे एक क्वेश्चन आपको समझ लो, एक सेंटेंस पूछा है, क्या पूछा है, do not tear this book. ये आपको दिख रहा है, do not tear this book. अब ये जो सेंटेंस है do not tear this book में, ये जो टीयर, ये जो वर्ड आपको दिख रहा है, ये टीयर का मतलब होता है फाड़ना। हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं, फाड़ना। जैसे हम लोग कोई चीज को फाड़ देते हैं ना, do not tear this book, एक बुक है उसको मैं फाड़ रहा हूँ, तो do not tear this food, यानी ये बुक को मत फाड़ो, ऐसा हम लोग बोलते हैं ना। वैसे एक और उसके नीचे आप सेंटेंस देखोगे क्या दिख रहा है, a tear fell from the eye of the princess, यानी जो प्रिंसेस है, राजकुमारी है, उसकी आंखों से आंसू छलक गए। टीयर का मतलब आंसू भी होता है, यानी कि ऊपर जो ये टीयर वर्ड दिख रहा है ये आपका, इसका मतलब होता है फाड़ना, और नीचे जो ये आपको टीयर वर्ड दिख रहा है इसका मतलब होता है आंसू। यानी कि ये दोनों जो टीयर है इसके स्पेलिंग तो सेम है, लेकिन दोनों का जो मीनिंग है अलग अलग सेंटेंस के हिसाब से अलग अलग मीनिंग है। तो यानी कि जैसा हमारा डेफिनेशन बोलता है कि ऐसे वर्ड जिनके स्पेलिंग भले ही सेम हो जाए लेकिन उनके मीनिंग अलग अलग होते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, homographs बोलते हैं। तो tear is the best example of homograph. समझ में आ गया। अब चलते हैं एक और एग्जांपल, बहुत सारे एग्जांपल लेकर आया हूं, आपको पूरा अच्छी तरीके से समझेगा। एक और एग्जांपल, एग्जांपल नंबर टू जो है मिनट। ठीक है, अभी जो मिनट है नॉर्मली बहुत सारे जगह पे ये मिनट को माइन्यूट भी पढ़ा जाता है, ये M I N U T E आपको दिख रहा है ना, इसको माइन्यूट भी पढ़ा जाता है। तो नॉर्मली एक सेंटेंस यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, she waited for a minute before she close the door, यानी कि दरवाजा बंद करने के पहले वो एक मिनट उसने इंतजार किया। ठीक है, तो यहाँ पे जो मिनट है वो क्या है, टाइम वाला मिनट, यानी एक मिनट हम लोग बोलते हैं ना भाई एक मिनट रुक जा, तो ये एक मिनट यानी टाइम वाला मिनट है। लेकिन नीचे आप देखो दूसरा सेंटेंस, यहाँ पे आप देखोगे तो there was a minute tear in the exquisite fibre, यानी कि जो फैब्रिक जो है, कपड़ा जो है, कपड़ा फैब्रिक जो होता है ना, एक्सक्विजिट फाइबर फैब्रिक, उसमें एक माइन्यूट टीयर है। अब यहाँ पे जो माइन्यूट है इसका मतलब होता है काफी छोटा, हमने बोलते हैं ना काफी माइन्यूट सा टीयर है, माइन्यूट सा छेद हुआ है, एकदम छोटा सा छेद है, छोटा सा फटा हुआ है, तो उसको हम लोग यहाँ पे माइन्यूट बोलते हैं। यानी कि ऊपर जो M I N U T E लिखा है इसका मतलब है मिनट, जो हावर होता है एक मिनट, एक घंटे का साठ मिनट होता है वो वाला है, और यहाँ पे जो M I N U T E है इसका बोलेंगे हम लोग माइन्यूट। तो स्पेलिंग दोनों के सेम है, प्रोनाउंसिएशन थोड़े बहुत डिफरेंट है, लेकिन मीनिंग तो टोटली डिफरेंट है। That's why ये भी क्या है, एक होमोग्राफ है। ये क्या है, होमोग्राफ है। वही जो तीसरा है हमारा यहाँ पे एग्जांपल जिसका नाम है फेयर। अब फेयर भी है, ऐसे कई सारे एग्जांपल, लेकिन हम यहाँ पे तीन एग्जांपल आपके लिए लेकर आए। तो फेयर जो एग्जांपल आपको दिख रहा होगा यहाँ पे सेंटेंस है, पहला sentence, the children decided that they would go to the village fair, यानी कि जो बच्चे हैं उन्होंने डिसाइड किया कि आज वो अपने गांव के फेयर में जाएंगे। फेयर का मतलब यहाँ पे क्या होता है, हिंदी में अगर मैं बात करूं तो इसको बोलते हैं मेला। क्या बोलते हैं, मेला। आपको पता है ना गांव में मेला लगता है, शहर में भी लगता है, हमारे कभी कभी मेला लगता था, हम झूला झूलने के लिए जाते थे, करेक्ट है। तो ये आपको पता होगा।
ठीक है। तो उसी प्रकार यहाँ पे एक और सेंटेंस है, ए जज has to be very unbiased and fair while giving his judgement, यानी कि वो जज को अपने डिसीजन में बहुत ही ज्यादा अनबायास्ड, यानी कि किसी का भेदभाव ना करते हुए और एकदम फेयर डिसीजन, फेयर मतलब एकदम अच्छा डिसीजन लेना पड़ेगा, गलत नहीं, बिना किसी भेदभाव के। तो ऊपर जो फेयर है एफ ए I R, इसका मीनिंग मेला है, ठीक है ना। मेला कौन सा, मराठी वाला मेला नहीं <laughs> मेला वो नहीं है, तो मेला मतलब वो मेला लगता है ना, फेरी फेरी म्हणतात, ठीक है ना। तो और यहाँ पे जो फेयर का मतलब है वो है यहाँ पे अच्छी तरीके से। तो दोनों का फीलिंग स्पेलिंग जो है फेयर का वो सेम है, लेकिन दोनों के मीनिंग अलग है। That's why it is called as a homograph. तो उम्मीद करता हूँ homographs क्या होता है और इसका मीनिंग एग्जांपल्स के साथ मैंने एक्सप्लेन कर दिया, आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हमारा दूसरा टॉपिक जिसका नाम है homophones. अब ये homophones क्या होता है इसको थोड़ा बारीकी से समझेंगे। देखो homophones का एक्चुअल में मीनिंग होता है they are the words that have different spellings, यानी कि कुछ ऐसे वर्ड्स जिनके स्पेलिंग दोनों के अलग होते हैं, ठीक है, और उनके मीनिंग्स भी दोनों के अलग होते हैं, लेकिन इनका जो प्रोनाउंसिएशन होता है वो सेम होता है। यानी कि दोनों का स्पेलिंग भी अलग है, दोनों का जो आ, ये होता है ना मीनिंग वो भी अलग है, ठीक है, कुछ शब्द होंगे ऐसे लेकिन बोलने के लिए दोनों सेम लगते हैं हमें। तो ऐसे कौन से वर्ड है चलो देखते हैं, मजा आएगा काफी ज्यादा, मुझे लगता है आप भी ज्यादा एक्साइटेड होंगे। तो सबसे पहला वर्ड जो आपको दिख रहा है यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे, जो कि है the whole world is worried about the hole in the ozone layer. तो इसका मीनिंग ये होता है कि जो पूरी दुनिया है, होल मतलब यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे जो होल का मीनिंग है वो है पूरी, पूरी मतलब टोटल बोलते हैं ना, टोटल होल, पूरा का पूरा। तो whole world is worry about the hole. और यहाँ पे जो होल वर्ड लिखा है, यहाँ पे होल का मतलब होता है छेद, ठीक है ना, वो छेद बोलते हैं ना हिंदी में, छेद होना, ठीक है ना, होल हो जाना, छेद होना। तो यहाँ पे होल का मतलब होता है पूरा, और यहाँ पे जो होल दिख रहा है आपको दूसरा वाला एच ओ एल ई, इसका मतलब होता है एक छेद। यानी कि अगर दोनों को आप देखोगे तो ये homophones है। क्यों homophones है? क्योंकि यहाँ पे W H O L E hole है, यानी और ये H O L E hole है, यानी कि दोनों के दोनों के स्पेलिंग अलग है, ठीक है, दोनों के मीनिंग अलग अलग है, लेकिन दोनों का प्रोनाउंसिएशन देखो सेम है। इसका भी, इसको भी होल बोलते हैं और ये H O L E hole को भी होल ही बोलते हैं। करेक्ट है, समझ में आ गया। तो इसीलिए इसका ये पूरा का पूरा ये क्या है टॉपिक कौन सा है हमारा, ये homophones है। वैसे एक और एग्जांपल है देखो यहाँ पे, is it fair to keep the increasing the bus fare every few days asked the old woman. यानी एक बूढ़ी औरत ने पूछा कि क्या ये सही बात है क्या कि आप बस का जो किराया है वो दिन भर हर बार बढ़ाओगे, हर दिन में बढ़ाओगे? गलत बात है। तो यहाँ पे दो वर्ड का इस्तेमाल किया गया। यहाँ पे एक पहला वर्ड ये F A I R fare है, और यहाँ पे आप देखोगे बाजू में ये F A R E fare है। तो यहाँ पे ये एफ ए I R जो फेयर है इसका मतलब होता है क्या ये अच्छी बात है, क्या ये सही है, इसका मतलब ये हो गया। और ये जो F A R E fare जो आपको दिख रहा है इसका मतलब ये है कि किराया, किराया बोलते हैं ना, कितना फेयर हुआ। Whenever we are traveling in the train, we are traveling in the bus, तो क्या होता है किराया, तो किराया मतलब फेयर। तो यहाँ पे दोनों जो वर्ड्स हैं F A I R fare और F A R E fare, ये दोनों के स्पेलिंग्स अलग है, दोनों के मीनिंग्स भी अलग है, लेकिन दोनों का प्रोनाउंसिएशन बिल्कुल सेम है। इसीलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, क्या बोलते हैं, बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको homophones कहा जाता है। क्लियर है, समझ में आ रहा है? ओके, अब यहाँ पे एक चीज आपको समझना पड़ेगा। अगला जो टॉपिक है हमारा, जो कि एक और बेहतरीन एग्जाम्पल है, क्या बोल रहा है देखो, यहाँ पे बोल रहा है the bride wanted to know whether the weather would be clear on her wedding day. देखो यार वेदर वेदर आ गया, तो यहाँ पे जो वेदर है, हम लोग बोलते हैं ना कि क्या ये ऐसा हो सकता है, whether it is going to happen, weather, तो ये वेदर अलग है और यहाँ पे W A T H E R weather जो है ये अलग है, ठीक है। यानी कि दोनों के दोनों जो वेदर है ये क्या है, टोटली डिफरेंट है। समझ में आ रहा है दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे दोनों के दोनों वेदर अलग अलग है, मीनिंग इसका जो मीनिंग जो है वो भी अलग अलग है, स्पेलिंग जो है वो भी अलग अलग है, लेकिन दोनों का प्रोनाउंसिएशन क्या है, सेम है, इसीलिए इसको homophones कहा जाता है। समझ में आ गया? अब चलते हैं हमारे आखिरी और last topic for today, that is nothing but rhyming scheme. तो ये राइमिंग स्कीम क्या है बाबा, कहीं ना कहीं सुनेला लगता है। तो ये राइमिंग स्कीम जो है ये बहुत बढ़िया टॉपिक है। नॉर्मली आपने नोटिस किया होगा कि हर टाइप के पोएम का जो आपका पैराग्राफ आता है उसमें एक क्वेश्चन do as directed में या फिर उसी पैसेज में पूछा जाता है, write the rhyming scheme of the poem या फिर write the rhyming scheme of the passage. तो ये एग्जैक्टली होता क्या है इसको समझते हैं। अगर आप ये समझ लोगे पूरा का पूरा टेंशन मुक्त हो जाओगे। सबसे पहले यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूँ। तो राइमिंग स्कीम का एक डेफिनेशन है, पहले वो समझ लेते हैं। तो क्या बोलता है, rhyming scheme is a pattern of rhymed line. Rhyming आपको पता है, राइमिंग वर्ड्स जिसके साउंड सेम होते हैं, यानी नाइफ, नाइट, इस प्रकार से, ठीक है ना। तो बी, ही, ऐसा जो वर्ड होते हैं ना उसको राइमिंग वर्ड्स बोलते हैं ना। आपने बचपन में तो बहुत पढ़ा यार राइमिंग वर्ड्स, तो आपने याद किया होगा बचपन में पांचवी छठवीं तक, ठीक है। तो यहाँ पे rhyming scheme is a pattern of rhymed line endings of the poem और सॉन्ग, यानी कोई सॉन्ग हो सकता है या फिर कोई पोएम हो सकता है, उसके एंडिंग वर्ड्स को देखना होता है। तो लेटर्स जो होते हैं it is used to indicate which line rhymes line design with the same letter all rhyme with each other. अब ये डेफिनेशन तो यार सुन के मजा नहीं आया आप लोग को भी, ठीक है। अब ये डेफिनेशन तो नहीं, बाजू में रखते हैं इसको, लेकिन इसको मैं एग्जैक्टली समझाता हूं। जैसे कि यहाँ पे कुछ चार लाइंस मैंने दिए हुए हैं। एक लाइन, पहला लाइन आपको दिख रहा है out of the night that covers me. तो हमेशा हमें पोएम के या फिर सॉन्ग के लास्ट वर्ड को देखना पड़ता है। तो यहाँ पे मी हो गया, ठीक है। तो मी के लिए हमने लिख दिया ए, अलग है ना, ए लिख दिया। शुरुआत तो किसी से करनी पड़ेगी, तो ए से शुरुआत करते हैं और हमेशा स्मॉल लेटर लिखा जाता है राइमिंग स्कीम के लिए, तो मैंने ए लिख दिया। अब आप नेक्स्ट देखोगे, नेक्स्ट लाइन है black as the pit from pole to pole. तो लास्ट वर्ड क्या है यहाँ पे, पोल है। अभी मुझे बताओ, पहला जो वर्ड था मी, लास्ट वर्ड देखो यहाँ पे फर्स्ट सेंटेंस में मी है, सेकंड सेंटेंस में पोल है। तो मी और पोल क्या एक राइमिंग वर्ड है क्या? तो आप बोलोगे कि नहीं सर ये राइमिंग वर्ड नहीं है। तो इसके लिए मैंने क्या लिखा, बी लिखा। अगर ये दोनों आपस में राइमिंग वर्ड लिखे होते तो इसको भी मैं ए लिखता, यानी दोनों दोनों ए हो जाते हैं, ये भी ए होता, ये भी ए होता, लेकिन ऐसा नहीं है, इसके लिए ये क्या है, बी है। समझ में आ गया। तीसरा लाइन देखते हैं, I thank whatever gods may be. तो यहाँ पे बी आ गया। तो आप देखो ये जो बी वर्ड है ये मी के साथ राइमिंग करता है, यानी मी और ये बी, ये दोनों सेम सेम लग रहे हैं, मी बी, तो ये राइमिंग वर्ड है। तो मी के लिए मैंने क्या लिया था, ए लिया था। तो अगर बी है तो बी भी उसका राइमिंग वर्ड है, तो बी के लिए भी मुझे क्या लेना पड़ेगा, ए लेना पड़ेगा। समझ में आ गया, समझ में आ रहा है? तो पहला जो लिया था मैंने ए लिया था, अब मी के जैसा मिलने वाला जो भी चीज रहेगा, मी बी सी गी कुछ भी रहेगा, तो उसके लिए भी मैं ए लूंगा। तो पहला ए, दूसरा अलग था इसके लिए बी, तीसरा सेम है इसके लिए ए। अब चौथा देखो, फॉर my अनकॉन्क्वेरेबल सोल, तो यहां पे आप देखोगे तो सोल किसके साथ राइमिंग में मिलता है, पोल के साथ। तो ये पोल और सोल जो है ये सेम सेम लग रहा है, पोल सोल पोल सोल। तो पोल के लिए मैंने क्या लिया था, बी लिया था, तो सोल के लिए भी मुझे बी लेना पड़ेगा, तो इसके लिए आ गया बी। तो इसका जो राइमिंग स्टैंजा बन गया, राइमिंग स्कीम बन गया ये पैराग्राफ का, ये स्टैंजा का, ये जो पैराग्राफ जो है चार लाइन का, इसका राइमिंग स्कीम क्या बन गया, ए बी ए बी। बस इसको लाइन में लिख देना, ये पहला ए बी ए बी, इसके लिए हमने लिख दिया इसको ए बी ए बी। समझ में आ गया कितना सिंपल है राइमिंग बताना। और ये जनरली एक से दो मार्क्स के लिए आपको एग्जाम में पूछेगा ही पूछेगा, गारंटी के साथ बोल सकता हूँ, आएगा ही आएगा। तो कोई भी पैराग्राफ क्यों ना दिया हो, उसके लास्ट वर्ड को देखना कि किसके साथ राइमिंग हो रहा है। चारों के चारों अलग है, कोई भी आपस में सिमिलर नहीं है राइमिंग के हिसाब से, तो चारों क्या आ जाएंगे ए बी सी डी। ठीक है, पहला दूसरा सेम है तो ए ए भी आ सकता है, पहला अलग है दूसरा सेम है तीसरा अलग है तो ये ए बी बी भी आ सकता है, ए बी सी भी आ सकता है। तो इस हिसाब से आपका बनता रहेगा, वो आप लोग बना लेना। ठीक है, समझ में आ गया। तो फिर आज इसी के साथ मैं ये वीडियो समाप्त करूंगा, क्योंकि आज का वीडियो सिर्फ इतना ही था जिसमें हमने पूरा का पूरा हमने होमोग्राफ पढ़ लिया, homophones पढ़ लिया एंड उसके बाद हमने देख लिया राइमिंग स्कीम जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। Thank you so much guys for watching this video. आपको और किस प्रकार के वीडियो चाहिए हमें प्लीज कंटिन्यू कमेंट करके बता सकते हो आप लोग। ठीक है, और अगर आपको ये हमारा वीडियो और जो हम मेहनत कर रहे हैं आपके लिए ये पसंद आ रहा है दोस्तों, तो प्लीज हमारे इस वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करो ताकि यार उनको भी पता चल सके इस वीडियो के बारे में। हर स्टैंडर्ड के लिए कॉमन बना रहा हूँ, that's why सबके लिए इंपॉर्टेंट है, तो हर एक को शेयर कर सकते हो, चाहे छोटे स्टैंडर्ड का हो चाहे बड़े स्टैंडर्ड का हो, हर एक को इंपॉर्टेंट है। एंड अगर आपको ये हमारा चैनल पसंद आ रहा है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, और last but not the least, you can follow me on Instagram, this is my I D, जरूर से फॉलो करना, सोशल मीडिया पे कनेक्ट हो जाना मुझसे। ठीक है, तो चलिए जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.